नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं नेहा, स्वागत है आपका इट इज़ नेहा में। तो आज जो है वो 26 जनवरी है, तो इसकी सभी को शुभकामनाएं जो अपना सत्रहवां गणतंत्र दिवस है। तो हम कर रहे हैं एनटीटी की प्रिपरेशन। इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर दिए हैं। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप पहले के जो वीडियोस है प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जिसकी जो तैयारी है वो Syllabus के अकॉर्डिंग है, ऑथेंटिक बुक से कराई गई है। ठीक है, तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें एंड चैनल को का जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है वो टाइम पर मिल जाए। और मैं आपको एक बात तो बताना चाहूँगी कि जो मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं तो बहुत सारे लोगों ने देखा है लेकिन लाइक नहीं किया है। तो सबसे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि जो लाइक है वो मुझे अप्रिशिएट करता है, मुझे मोटिवेट करता है, ताकि मैं आपके लोगों के लिए और हेल्प कर पाऊँ और जो मेरे पास जो मैटर है वो आप तक पहुँचा पाऊँ। ठीक है, तो आज जो पढ़ने वाले हैं वो जो अपना बचा हुआ टॉपिक है तो वो देख लेते हैं। जब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए कि खेलों का महत्व और प्रकार, इसके बारे में अपन डिटेल से स्टडी करने वाले हैं कि जो खेलों के कौन-कौन से प्रकार है, खेलों का जो महत्व है। महत्व तो खैर अपन ने पढ़ लिया था, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो खेलों के प्रकार है। तो आपसे जो ट्रिकी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो प्रकारों से लेकर किया जाएगा, क्योंकि खेलों का महत्व जो है वो अपन ने सबने पढ़ा है, जो शारीरिक शिक्षा वगैरह पढ़ी है, फिजिकल एजुकेशन वगैरह, तो उसमें सबने पढ़ रखा है ट्वेल्थ क्लास तक, तो वो ज़्यादा मैटर नहीं करता जितना कि इम्पोर्टेंट है प्रकार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, खेलों के जो प्रकार है वो कौन-कौन से हैं। तो ये है खेलों के प्रकार, पहले पढ़ लेते हैं इसकी जो डिटेल है। बच्चों की खेल क्रियाओं को कई प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। कुछ वर्गीकरण खेल के स्थान का ध्यान में रखते हुए किए जाते हैं, कुछ खेल क्रियाओं की विषय वस्तु पर आधारित होते हैं और अन्य खेल क्रियाओं पर इन क्रियाओं को सुविधानुसार भिन्न भिन्न वर्गीकरण किए गए हैं। तो सबसे पहले जो अपन वर्गीकरण पढ़ने वाले हैं वो है मुक्त और संरचनात्मक खेल। ठीक है, जो भी टीचिंग एग्जाम होती है प्राइमरी और प्री प्राइमरी की लेवल की, तो मोस्टली ये पूछे जाते हैं मुक्त और संरचनात्मक खेल कौन-कौन से हैं। तो आप जो इनका जो कॉन्सेप्ट है वो ज़रूर याद रखें, क्योंकि आपको एक उदाहरण दे के भी पूछा जा सकता है कि कौन सा खेल के अंदर आएगी या कौन सी जो चीज़ें वो कौन से खेल में अपन सीखेंगे। तो ये है कि अपने ढंग से खेलने के लिए बालिका स्वतंत्र है, उसे पालनकर्ता द्वारा बताए गए नियमों का पालन करना पड़ता है। इस आधार पर खेल को मुक्त और संरचनात्मक खेलों में वर्गीकृत किया गया है। उदाहरणतः जब बालिका मिट्टी के साथ किसी वयस्क के हस्तक्षेप निर्देशन के बिना ही खेल खेल रही हो तो उसे मुक्त खेल कहते हैं। मुक्त खेल मतलब वो फ्रीली खुद खेल रही है, उस पर किसी का हस्तक्षेप नहीं है, कोई उसको गाइड नहीं कर रहा है कि बच्चा ऐसा खेलो, तो वो खुद जो खेल रही है अपने दिमाग से, उसको जैसा अच्छा लग रहा है वैसे खेले, तो वो किस प्रकार का खेल है, एक मुक्त खेल है। लेकिन जो दूसरा खेल है वो क्या है, दूसरी ओर आकृति की संकल्पना समझाने के लिए बालिका को जब पालनकर्ता निर्देश देती है, जैसे चलो बाहर चलकर मिट्टी के कटोरे और थाली बनाएं, तब वह खेल क्या कहलाएगा, संरचित खेल।
तो ये जो चर्चा की है, इसका मतलब ये नहीं है कि मुक्त खेल से बच्चे कुछ नहीं सीखते हैं। सभी प्रकार के खेलों से बच्चों को सीखने में बढ़ावा मिलता है। अंतर केवल ये है कि संरचित खेल क्रिया में उपलब्धि की आशा होती है, यह पालनकर्ता द्वारा पहले ही निर्धारित होती है। ठीक है? तो दोनों प्रकार के खेल बच्चों के लिए अनिवार्य हैं कि संरचित और मुक्त खेल दोनों ही अनिवार्य है। मुक्त खेल जो है, वो जिज्ञासा और पहल को बनाए रखता है। ठीक है? तो आप ये याद रखें। नेक्स्ट है, और बच्चों को खोज करने के लिए प्रोत्साहित करता है, लेकिन जो संरचनात्मक खेल है, उसमें पाली, जो पालन करता है, वो बालिका का ध्यान कुछ विशेष पहलुओं की ओर आकर्षित कर सकती है, जिसके बारे में उसने सोचा ना हो। इस प्रकार संरचनात्मक खेल विशेष लक्ष्य की प्राप्ति में मदद करता है। जो संरचनात्मक खेल है, वो विशेष लक्ष्य की प्राप्ति में मदद करता है। पालनकर्ता को ये ध्यान में रखना आवश्यक है कि दोनों ही प्रकार, दोनों ही प्रकार की खेल क्रियाओं में बच्चों को आनंद आए। तो आपने ये समझा होगा कि ये क्या है। तो आप एक चीज़ और नोट करें साथ में कि जो मुक्त खेल है वो आनंददायी होते हैं और स्वाभाविक होते हैं। और ये जो खेल होते हैं वो बच्चों को कल्पना करने, सृजन करने और समय के सदुपयोग कर सीखने के अवसर प्रदान करते हैं। ठीक है, तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें कि ये जो खेल होते हैं मुक्त खेल, वो आनंददायी और स्वाभाविक होते हैं। ये बच्चों को कल्पना करने के लिए, सृजन करने के लिए और समय के सदुपयोग सदुपयोग करने के लिए सीखने के अवसर प्रदान करते हैं। कौन करते हैं? मुक्त खेल। अब एक बार एक चीज़ जो है कि संरचनात्मक खेल में जो उसमें नहीं दे रखी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि ये किन किन चीज़ों पर ज़्यादा जोर देता है। कि जो संरचित गतिविधियों की जो आवश्यकताएँ हैं वो किस प्रकार से आवश्यक होती हैं। संरचित खेल जो है वो बच्चे में निर्देशों को सुनना, नियमों का आदर करना, पालन करना और सीमाओं के भीतर काम करना जैसी जो ये टर्म्स हैं उनको सीखने में मदद करते हैं। तो फिर से एक बार सुन लीजिए कि ये जो संरचित खेल है वो बच्चों को निर्देशों का पालन करने और नियमों का आदर करने, दूसरों की बात सुनने और सीमाओं के भीतर काम करने के लिए जो चीज़ें होती है वो सीखने में मदद करते हैं। कौन से खेल? संरचित खेल। ठीक है, क्योंकि बच्चा जो है किसी के अंडर में रह के वो खेल खेलता है। तो ये बात हो गई। अब जो है नेक्स्ट है बाहरी और भीतरी खेल। तो ये नाम से ही स्पष्ट है कि बाहर खेलने जाने वाले जो खेल हैं कि बाहर घर से बाहर, और एक भीतर खेलने खेलने जाने वाले खेल हैं।
घर के बाहर खेले जाने वाले खेलों में क्रियाओं के अवसर मिलते हैं क्योंकि यहाँ स्थान अधिक व बाधाएँ कम होती है। घर के अंदर खेले जाने वाले खेलों के स्थान सीमित होता है। गतिविधियों की स्वतंत्रता अपेक्षाकृत कम होती है। वैसे तो बाहरी व भीतरी खेलों में भिन्नता कम होती है। कई भीतरी खेल बाहर खेले जा सकते हैं और बाहरी खेल भी थोड़े से परिवर्तन के द्वारा अंदर भी खेले जा सकते हैं। कभी कभी भीतरी खेल क्रिया को बाहर करने से निरसता दूर होती है और बच्चे के लिए वही क्रिया नई और रुचिकर बन जाती है। तो ये बहुत इजी था, इसमें कोई समझाने वाले नहीं है। अब नेक्स्ट है व्यक्तिक और सामूहिक खेल, कि बच्चा जो खुद खेल सकता है अकेले और जो समूह में खेल सकता है। तो जब बालिका स्वयं अकेले खेलती है तो यह व्यक्तिक खेल कहलाता है, ठीक है, इंडिविजुअल गेम या प्ले। जब यह जब वह दो या अधिक बच्चों के साथ खेलती है तो ये ग्रुप गेम या ग्रुप प्लेइंग कहलाता है, ठीक है। समूह में खेलने के लिए आवश्यक है कि बच्ची दूसरों के दृष्टिकोण को ध्यान में रखे और खेल के नियमों का पालन करे। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि खेल अगर खेलते हैं तो उसके नियमों का पालन करना भी ज़रूरी होता है। जैसा कि आपने पढ़ चुके हैं कि ये ये योग्यताएँ उम्र के साथ विकसित होती है। तीन चार साल की उम्र तक बच्चे अधिकतर अकेले ही खेलते हैं। अन्य बच्चों के साथ वे केवल थोड़े समय के लिए परस्पर मिलकर खेलते हैं। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं वे दूसरों के साथ खेलना सीखते हैं और फिर उनके खेल का अधिकांश समय समूह में खेलने में बीतता है। परंतु समय समय पर बच्चे भी अकेले खेलना पसंद करते हैं। जहाँ समूह में खेलने में सामाजिक कौशल बढ़ते हैं, वहीं व्यक्तिगत खेल बच्चों को उन वस्तुओं से खेलने का समय देता है जो उन्हें सबसे रुचिकर लगती है। दोनों ही खेल उसके कौशलों के विकास में सहायक होते हैं। अब जो नेक्स्ट प्रकार है खेलों का वो है ओजस्वी और शांत खेल। वे खेल जो बच्चों में जोश भरते और वे खेल जो शांति से खेले जाएं, ठीक है। नेक्स्ट है, कई बार वयस्क झुंझुलाकर कहते हैं कि बच्चे एक स्थान पर क्यों नहीं बैठ सकते, क्यों इधर उधर भागते रहते हैं। बच्चे भागने, कूदने, उछलने वाले खेल खेलना पसंद करते हैं। वह खेल जिसमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ऐसी खेल क्रियाएं ओजस्वी सक्रिय खेल क्रियाएं कहलाती है। वे खेल जिनमें अधिक शारीरिक क्रिया की आवश्यकता न हो, जैसे ज़मीन पर चौक से लिखना, चित्र बनाना, मिट्टी से खिलौने बनाना और पत्थरों से मीनार बनाना बच्चों को आराम देती है। ऐसे खेल में उनकी ऊर्जा जो व्यय नहीं होती, शांत खेल कहलाते हैं। तो ये भी इजी था, पढ़ के भी समझ सकते हैं। और वैसे अगर आपके पास अगर पढ़ा भी नहीं होता, सीधा ऑप्शन आता, तो अगर क्वेश्चन आता तो भी आप आंसर कर देते। नेक्स्ट है संवेदी क्रियात्मक, मतलब सेंसरी मोटर और प्रतीकात्मक खेल। तो शैशव काल में बच्चों का खेल है वस्तुओं को छूना, सूंघना, चखना, परिवेश की छानबीन करना। इन क्रियाओं में इंद्रियां संलग्न होती है और मांसपेशियों के समन्वय की आवश्यकता होती है, इसलिए इन्हें संवेदी क्रियात्मक सेंसरी मोटर खेल कहा जाता है।
शैशव काल के अंत तक बच्चे नाटकीय खेल में भाग लेने लगते हैं। इस तरह के खेल में बच्चे कल्पना करते हैं कि टिन का डब्बा घर है या लकड़ी का गुटका हवाई जहाज़ है। इस प्रकार एक वस्तु का उपयोग उसके वास्तविक रूप से हटकर होता है। बच्चे अन्य लोगों की भूमिका निभाते हुए कभी फल वाला, कभी शिक्षक तो कभी फूल वाली होने का ढोंग करते हैं। इस प्रकार खेल में वस्तुओं और लोगों के प्रतीकात्मक रूप में उपयोग करने में मानसिक विकास के परिणाम ही संभव है। संवेदी क्रियात्मक खेल से प्रतीकात्मक खेल तक पहुंचना बच्चों के चिंतन में बढ़ती हुई जटिलता पर आधारित है। तो ये कुछ डायग्राम है, तो आप देख सकते हैं, इसे समझ सकते हैं। अब देख लेते हैं कि खेलों को प्रभावित करने वाले कारक। तो आयु, तो सिंपल सी बात है कि आयु के अकॉर्डिंग ही बच्चे खेलते हैं, ठीक है। कि ऐसा तो है नहीं कि बच्चा जो दो साल का है और वो ग्राउंड में जाके फुटबॉल खेलेगा या वॉलीबॉल खेलेगा, तो ये चीज़ है। तो इसमें अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ लीजिएगा, मैं स्क्रीनशॉट जो है टेलीग्राम पर अपलोड कर दूँगी। नेक्स्ट है लिंग। लिंग में जैसे बच्चियाँ जो है वो डॉल से खेल रही है, लड़के कहीं बाहर जाके खेल रहे हैं, तो इस प्रकार से लड़कियों के कुछ गेम अलग होते हैं, लड़कों के कुछ अलग होते हैं, ठीक है। तो ये सब है। अब नेक्स्ट है संस्कृति। तो संस्कृति के बारे में भी अपन थोड़ा पढ़ लेते हैं, ठीक है। कि जो से कि भारत जो देश है विभिन्नताओं का देश है, कई जगह अलग अलग है, कहीं कहाँ पे कौन से खेल खेले जाते हैं, कहीं पे कौन से। तो इस प्रकार जो है कि खेलों पर संस्कृति का भी एक बहुत प्रभाव पड़ता है। जैसे उड़ीसा के सुंदर मुखौटे और कठपुतलियाँ मशहूर है, लकड़ी के खिलौने कर्नाटक के चेन्नापटना, आंध्र प्रदेश के कोडापल्ली में बनते हैं। तो इस प्रकार के सब राज्यों के अलग अलग कुछ खेल भी हैं, तो ये चीज़ें थी। नेक्स्ट है सामाजिक वर्ग। तो कई बार होता है कि बच्चों के पास जिस प्रकार की अपॉर्चुनिटीज़ होती है, जैसे किसी के पास बैट बॉल है, अगर कोई पैसे वाले घर में पैदा हुआ है तो वो उस टाइप के खेल ज़्यादा खेलेगा। जैसे गिल्ली डंडा वो बच्चे ज़्यादा खेलते हैं, जो एक मतलब क्या बता सकती हूँ, जो जिनके पास कम अपॉर्चुनिटीज़ होती है तो वो जो चीज़ें होती है उन्हीं को अपना खेल का माध्यम बना लेते हैं। तो एक सामाजिक वर्ग भी एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। जैसे कि गोल्फ़ है, एक गोल्फ़ एक जो है एक आई थिंक बहुत महंगा जो खेल है, तो हर कोई इसको अफोर्ड नहीं कर पाता है। या फिर क्रिकेट है, वो भी हर कोई नहीं जा पाता है क्रिकेट में, ठीक है। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। और परिस्थिति और परिवेश, तो शहर की भीड़ भाड़ में खेलने के लिए खुली जगह कम ही मिल पाती है, फिर भी बच्चे खेलने के लिए जगह ढूंढ ही लेते हैं। तो ये चीज़ें हैं कि कैसे परिस्थिति और परिवेश में भी वो अपने जो खेल को आगे बढ़ा देते हैं।
अब जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है ये जो आपको रटनी ही है, याद अच्छे से करनी है, समझनी है कि ज़रूर उसमें से क्वेश्चन आ सकता है। तो ये क्या है कि पियाजे ने भी खेल के बारे में अपने जो सिद्धांत दिए हैं, अपनी कुछ राय बताई है। तो क्या है, पहले इस बॉक्स में पढ़ लेते हैं। पियाजे के अनुसार उम्र के साथ खेल में सहज प्रगति होती है। स्मॉल्स्की एवं सेफ सेफित्या के अनुसार खेल का विकास समाज व बड़ों बड़ा के पथ प्रदर्शक में होता है। अब पियाजे के अनुसार बच्चे की बच्चे की विकसित होती हुई मानसिक क्षमताओं में खेल एक बड़ी भूमिका निभाता है। पियाजे के विकास के कई चरण गिनाते हैं। पहला चरण कि जिसे वह अभ्यास व कार्यात्मक खेल कहते हैं, तो आप ज़रूर याद रखें जो पहला जो ने बताया है वो है कार्यात्मक खेल है, ठीक है। अब कार्यात्मक खेल में क्या करता है बच्चा? बच, खेल में बच्चा वस्तुओं के इस्तेमाल की परिचित पद्धतियों को दोहराता है। उदाहरण के लिए खाली प्याले से पीता है और हाथों के इस्तेमाल से बालों के कंघी करने का नाटक करता है। दूसरा चरण कौन सा बताया खेल का? पहला तो बताया कार्यात्मक खेल, दूसरा है प्रतीकात्मक खेल, जिसका उभार क्रियापूर्व परिचालन पूर्व या प्री ऑपरेशनल दौर में होता है। यह मानसिक प्रतीकों के इस्तेमाल का दौर है। वस्तुएँ अपने से अलग किसी वस्तु का प्रतीक होती है। प्रतीकात्मक खेल में एक लकड़ी के गुटके को टेलीफोन, नाव या हवाई जहाज़ बनाया जा सकता है। तो प्रतीकात्मकता का मतलब है कि बच्चा जो है किसी चीज़ को एक प्रतीक समझ रहा है, ठीक है। तो कई बार जो बच्चा है वो बात करने के लिए, जैसे उसके पास कोई बैट है तो उसको ही फ़ोन बना लेगा, ठीक है। कोई बॉक्स है, बॉक्स को ही फ़ोन बना के बातें करने लग जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें हैं कि बच्चा जो है, जो एक रियल चीज़ है उसका एक प्रतीक बना रहा है किसी अपने खिलौने को, तो वो एक अवस्था है बच्चे की। नेक्स्ट है, पियाजे ने संरचनात्मक और नाटकीय खेल में अंतर किया है। तो किस प्रकार से किया है? संरचनात्मक खेल में दूसरी वस्तुओं को बनाने या रचने के लिए ठोस वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए कार और ट्रक वाले खिलौने के लिए एक शहर बनाने में लकड़ी के ब्लॉकों का इस्तेमाल किया जाता है। नाटकीय खेल में बच्चे शब्दों और मुद्राओं के द्वारा कल्पित स्थितियों और भूमिका करते हैं। वे भूमिकाएँ रचते और तय करते हैं कि कौन सा बच्चा किस भूमिका को निभाएगा और यह एक कल्पित दृश्य के लिए विषय वस्तु और उसके विकास की दिशा की सूझ लेते हैं। नाटकीय खेल का उभार प्राय संरचनात्मक खेल के बाहर सतह पर आता है। पियाजे के उस दौर के कल्पित स्वभाव के खेल को बच्चे आत्मकेंद्रीय विचार के प्रतिबिंब के रूप में देखा। तो पियाजे के अनुसार सात वर्ष की आयु के आसपास ठोस क्रियात्मक दौर के आरंभ में यह समाप्त हो जाता है।
अब जो नेक्स्ट है, अनेक समकालीन शोधकर्ताओं ने पियाजे की धारणाओं को विस्तार दिया है, तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। पहले देख लेते हैं जो एक इसकी सारणी है जो आपको याद रखनी है अच्छे से, तो वो ये है कि दो जीरो से दो साल के बच्चे जो वो कौन से संरचित व क्रीड़ा खेल, और दो से सात साल के बच्चे जो है वो प्रतीकात्मक खेल, और सात से ग्यारह साल के संवेदी क्रियात्मक खेल। तो आपको याद होना ही चाहिए, एकदम रटा हुआ होना चाहिए। और इसके जो प्रश्न है वो नेक्स्ट जो वीडियो आएगा मॉक टेस्ट का उसी में इंक्लूड रहेगा, जो भी मैंने पढ़ाया है वही आएगा। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आपको तो कुछ जो क्वेश्चन है वो समझ नहीं आएंगे, क्योंकि ये जो टर्म ली गई है क्रियात्मक की, ये जो प्रतीकात्मक खेल की, वो मैंने इस वीडियो में कवर करवा दी है। वो जो मॉक टेस्ट आने वाला है उसमें अगर आपने ये वीडियो ढंग से देखा है और अच्छे से रिवाइज़ कर लिया है तो आपको पूरे हंड्रेड परसेंट अपना देना है उस मॉक टेस्ट में, ठीक है। इस वीडियो के बाद वो भी अपलोड हो जाएगा। और एक चीज़ जो है कि खेलों का जो महत्व है वो मैंने गत्यात्मक विकास वाला जो वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने कवर करवा दिया था, तो आप वो वाला वीडियो देख लें क्योंकि इसमें मैंने बहुत डिटेल में बताया है। और जो ये खेल के प्रकार के लिए अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपके लिए बहुत सफिशिएंट रहेगा, इससे बाहर कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। और वैसे तो मैं इस बुक का जो पीडीएफ अपलोड कर चुकी हूँ, लेकिन जो खेल के प्रकार है उसका मैं ओनली स्क्रीनशॉट ही आपको सेंड कर दूँगी ताकि आपको जो है वो एक ढूंढने में जो है प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो आप मेरा टेलीग्राम का जो लिंक है वहाँ पे जाके आप मेरा चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसके स्क्रीनशॉट मिल जाएंगे, तो आप सीधे वहीं से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कैसा लगा है वीडियो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं और पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं। और अपने जो कमेंट्स हैं वो ज़रूर ड्रॉप करें, ठीक है, और सजेशन ज़रूर दें मुझे। तो अभी जो नेक्स्ट आपका वीडियो आने वाले हैं मॉक टेस्ट के। So thank you for watching my video.